Hello DAVians, welcome to DAV Guru. Class eight के मैथमेटिक्स में हम लोग chapter number six compound interest पढ़ रहे थे। वर्कशीट नंबर थ्री हम लोग सॉल्व कर रहे थे, जिसमें कि टेन क्वेश्चंस हमने कंप्लीट कर लिया था। इस वीडियो में हम लोग बचे हुए नाइन क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेंगे, उसके बाद वर्कशीट थ्री पूरा कंप्लीट हो जाएगा। अब तक आपके क्लास के जितने वीडियोस मैंने बनाए हैं सभी आपको DAV GURU पर मिल जाएंगे। उनको देखने के लिए आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, जहां पर आपको हर क्लास और हर सब्जेक्ट के प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, जिस पर क्लिक करके आप किसी भी चैप्टर का वीडियो देख सकते हैं। नाइन्थ और टेंथ के लिए मैंने एक अलग से चैनल बना दिया है, सिंपली वर्ड्स, आप इसको भी सर्च करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वहाँ पर भी डेली नए नए वीडियोज़ आते रहते हैं। पिछले पार्ट में क्वेश्चंस को सॉल्व करने से पहले हमने इन सभी फार्मूला को डिस्कस किया था। अगर आपको इसमें कोई भी डाउट है तो आप उस वीडियो को पहले देख लीजिएगा। फार्मूला थ्योरी पूरा क्लियर होना चाहिए, तभी आपको आगे दिक्कत नहीं होगा। इसके अलावा हमने ये वाला फार्मूला भी देखा था। अगर हमें सी आई यानी कि Compound Interest डायरेक्टली निकालना हो तो हम ये वाला फार्मूला यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले हमें इलेवंथ क्वेश्चन को सॉल्व करना है। At what rate percent will sum sixty four thousand be compounded to sixty eight thousand nine hundred twenty one rupees in three years. यहाँ पर आपको प्रिंसिपल गिवन है, आपको अमाउंट भी दे दिया गया है और आपको टाइम भी दे दिया गया है। तीनों चीज़ गिवन है, बट आपसे पूछा गया है कि रेट क्या होगा। We can write principal is equal to sixty four thousand rupees, amount is equal to six eight nine two one rupees and time T is equal to three years. Amount का फॉर्मूला हम जानते हैं, is equal to P into one plus R by hundred raise to the power time. यहाँ पर आपको अमाउंट भी पता है, प्रिंसिपल भी पता है, टाइम भी पता है, बस रेट चाहिए। एक फार्मूला में एक अननोन है तो आसानी से पता कर सकते हैं। सभी वैल्यूज़ को पुट करते हैं। Amount is six eight nine two one is equal to principal यानी कि six four triple zero into one plus R by hundred. R तो पता नहीं है, आर यहाँ पे रहने देते हैं, divided by hundred raise to the power time यानी कि यहाँ पे थ्री पुट करना होगा। सिक्स फोर ट्रिपल जीरो इधर आ जाएगा तो आपको मिलेगा six eight nine two one divided by six four zero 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 equal to, यहाँ पर अंदर में सॉल्व करेंगे तो आपको मिल जाएगा hundred hundred plus R by hundred और उसके ऊपर एक्सपोनेंट है आपका थ्री। यहाँ पर एक्सपोनेंट आपका थ्री है तो इधर भी थ्री के एक्सपोनेंट में आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा, तभी आपको आर का वैल्यू मिल सकता है। तो इसके लिए क्या करेंगे, इसके लिए आप इसका भी क्यूब रूट निकालेंगे और इसका भी क्यूब रूट निकालेंगे। ऊपर वाले का क्यूब रूट आपको फोर्टी वन मिल जाएगा, तो हम लिख सकते हैं इसको फोर्टी वन का क्यूब, और नीचे वाले का क्यूब रूट सिक्सटी फोर थाउजेंड का मिल जाएगा आपको फोर्टी। तो sixty four thousand can be written as forty का cube. It is equal to hundred plus R by hundred raise to the power three. अच्छा, यहाँ पे दोनों पे क्यूब है, ऊपर भी क्यूब है नीचे भी क्यूब है, तो हम लोग इसको होल क्यूब के टर्म में लिख सकते हैं। Forty one by forty raise to the power three. हमें पता है कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में दोनों टर्म पर अगर सेम एक्सपोनेंट हो तो हम उसको एलिमिनेट कर सकते हैं। We can write as forty one by forty is equal to hundred plus R by hundred. Cross multiplication करेंगे, आपको मिल जाएगा forty one hundred is equal to forty into hundred यानी कि four thousand plus forty into R यानी कि फोर्टी आर. तो आपको मिल जाएगा forty R is equal to forty one thousand minus four thousand. ये वाला जो फोर थाउजेंड है उधर जाके माइनस हो जाएगा, तो वन हंड्रेड आपको मिलेगा यहाँ पे। और we can write R is equal to hundred by forty. Hundred by forty मतलब टू पॉइंट फाइव। रेट का न्यूमेरिक वैल्यू हमें टू पॉइंट फाइव मिल गया। रेट को परसेंटेज में लिखते हैं, इसीलिए हमारा फाइनल आंसर क्या हो जाएगा, rate is equal to two point five percent. ये हो जाएगा आपका रेट। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला जा रहा है in how many years will eight thousand rupees amount to nine thousand two hundred sixty one rupees at five percent per annum compounded annually. Annually compounding हो रहा है, प्रिंसिपल आपको गिवन है, अमाउंट गिवन है, रेट भी दे दिया गया है, आपसे टाइम पूछा गया है इन how many years, यही आपको बताना है। जो जो गिवन है फटाक से पहले आप लिख लीजिएगा। आपको प्रिंसिपल गिवन है एट थाउजेंड रुपीज़, अमाउंट आपका गिवन है nine two six one rupees, rupees का सिंबल लिखना ना भूलें। रेट आपका गिवन है five percent per annum. Annually compounding हो रहा है, इसका मतलब कि रेट पर एनम में होना चाहिए जो कि ऑलरेडी है, और टाइम ईयर्स में होना चाहिए जो नहीं गिवन है, तो जो भी आंसर आएगा वो ईयर्स में आएगा। फिर से वही फार्मूला यूज़ करेंगे, amount is equal to P into one plus R by hundred raise to the power time. आप लोग एग्जाम में फार्मूला जरूर लिख दिया कीजिएगा। हम लिखेंगे अमाउंट की जगह nine two six one is equal to P यानी कि eight thousand into one plus R by hundred यानी कि five by hundred raise to the power time. Time नहीं पता है, यहाँ पे एन भी लिख सकते हैं वैसे। एट थाउजेंड को उस तरफ ले जाएंगे, आपको मिलेगा nine two six one by eight thousand is equal to, अंदर सॉल्व करेंगे तो फाइव से ये कट जाएगा, फाइव वन जा फाइव, ट्वेंटी टाइम्स में तो अंदर हो जाएगा twenty one by twenty, right. तो ट्वेंटी वन बाई ट्वेंटी और इसके ऊपर है टी एक्सपोनेंट। हमें इस टी को पता करना है, इसके लिए हम क्या कर सकते हैं? इसके लिए हम एक ही चीज़ कर सकते हैं कि आप इस वाले साइड में जो टर्म है उसको भी एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिख दीजिए। अगर दोनों साइड में बेस सेम हो गया तो एक्सपोनेंट ऑटोमेटिकली सेम हो जाएगा। तो देखिए नाइन टू सिक्स वन को एक्सपोनेंशियल फॉर्म में आप क्या लिख सकते हैं, जरा सोचिए कैसे पता चलेगा। इसका आप प्राइम फैक्टराइजेशन निकालिएगा, नीचे वाले का भी प्राइम फैक्टराइजेशन निकालिएगा। नीचे वाले को तो थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाकर आप बता सकते हैं कि एट थाउजेंड जो है वो ट्वेंटी का क्यूब होता है और ऊपर जो नाइन टू सिक्स वन है वो भी पक्का क्यूब ही होगा किसी नंबर का, क्योंकि यहाँ पे ऊपर और नीचे सेम पावर आता है तभी सॉल्व होता है। तो यहाँ पे आपको पता करने पर पता चलेगा कि ये ट्वेंटी वन का क्यूब है। जब ऊपर नीचे क्यूब ही है तो हम लोग यहाँ पर होल क्यूब लिख सकते हैं, ट्वेंटी वन बाई ट्वेंटी का होल क्यूब, और उस तरफ क्या है twenty one by twenty raise to the power T. अब देखिए कंपैरिजन करेंगे, दोनों साइड में बेस सेम है तो एक्सपोनेंट भी ऑटोमेटिकली सेम हो जाएगा। तो इससे हमें कंपैरिजन से हमें टाइम मिल गया t is equal to three, time three years आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला जा रहा है इन व्हाट टाइम, मतलब टाइम आपसे पूछा गया है, time is unknown, will a sum of three seven five zero at twenty percent per annum compounded annually amount to six four eight zero. मतलब इतना रुपया बीस परसेंट पर एनम के रेट से इतना रुपया हो जाता है, तो टाइम क्या होगा ये आपको कैलकुलेट करके बताना है। हमें प्रिंसिपल गिवन है थ्री सेवन फाइव ज़ीरो रुपीज़, हमें रेट भी गिवन है ट्वेंटी परसेंट पर एनम और हमें अमाउंट भी गिवन है, amount is equal to six four eight zero rupees. हमें टाइम निकालना है तो time is equal to dash years यहाँ पर लिख देते हैं, जो आंसर आएगा यहाँ पे फिल कर देंगे। सेम फार्मूला यूज़ करना है, amount is equal to P into one plus R by hundred raise to the power time. Amount is six four eight zero rupees is equal to principal three seven five zero into one plus R by hundred यानी कि twenty by hundred raise to the power time. Time तो गिवन नहीं है तो टी लिख देते हैं यहाँ पे। थ्री सेवन फाइव ज़ीरो इस तरफ आ जाएगा, आपको मिलेगा six four eight zero by three seven five zero equal to one plus twenty by hundred को आप लिख सकते हैं। पहले तो ये जीरो जीरो कट कर देते हैं और टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन, अंदर में आपको मिल जाएगा six by five. One plus one by five करेंगे तो सिक्स बाई फाइव आपको मिलेगा। ऊपर एक्सपोनेंट है टी। अब इधर सिक्स बाई फाइव बेस है तो इधर भी आपको सिक्स बाई फाइव बेस में आना चाहिए और उसका एक्सपोनेंट जो होगा वही टी का वैल्यू हो जाएगा कंपैरिजन करके। हमें एग्जैक्टली नहीं पता है कि सिक्स के एक्सपोनेंट में इसको कैसे लिखे, तो एक काम कर सकते हैं, दोनों का प्राइम फैक्टराइजेशन निकाल सकते हैं। ज़ीरो ज़ीरो तो यहाँ पे कट ही जाएगा, केवल सिक्स फोर्टी एट और थ्री सेवेंटी फाइव का निकाल लेते हैं। यहाँ पे थ्री सेवेंटी फाइव का प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे, यहाँ पे सिक्स फोर्टी एट का प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं। फाइव से डिवाइड हो जाएगा ये सेवेंटी फाइव टाइम्स में, फिर फाइव से डिवाइड हो जाएगा फिफ्टीन टाइम्स में, फिर फाइव से डिवाइड हो जाएगा थ्री टाइम्स में। मतलब three seventy five can be written as five का cube into three. Six forty eight में पहले टू से डिवाइड होगा थ्री ट्वेंटी फोर टाइम्स में, उसके बाद फिर टू से डिवाइड होगा वन सिक्सटी टू टाइम्स में, फिर यहाँ पे टू से डिवाइड होगा एटी वन टाइम्स में, फिर थ्री से डिवाइड होगा ट्वेंटी सेवन टाइम्स में, फिर थ्री से होगा नाइन टाइम्स में, फिर थ्री से होगा थ्री टाइम्स में। इसको आप लिख सकते हैं टू का क्यूब इंटू थ्री का क्यूब इंटू थ्री, एक थ्री बच जाता है क्यूब के फॉर्म में अगर हम लिखते हैं तो। तो लिख देते हैं वैसे ही six forty eight can be written as two का क्यूब इंटू थ्री का क्यूब इंटू एक थ्री बच गया। अब बस इसको उठाकर आपको यहाँ पर लिख देना है और इसको उठाकर नीचे यहाँ पर लिख देना है, आपका आंसर आपके सामने होगा। ऊपर हमें लिखना पड़ेगा टू का क्यूब इंटू थ्री का क्यूब, टू का क्यूब इंटू थ्री का क्यूब इंटू थ्री, और नीचे आपको लिखना पड़ेगा फाइव का क्यूब इंटू थ्री।
फाइव का क्यूब इंटू थ्री, एक थ्री एक थ्री कट जाएगा और उस साइड में तो वही था six by five raise to the power t. अब इधर भी देखिए six by five raise to the power something आ जाएगा। टू पर पावर थ्री है, थ्री पर पावर थ्री है, तो इसको आप लिख सकते हैं सिक्स पर पावर थ्री और नीचे है फाइव पर power three is equal to six by five raise to the power t. अब दोनों साइड बेस सेम आ गया तो एक्सपोनेंट भी सेम हो जाएगा, t will be equal to three, तो हमें टी मिल गया, t is equal to three. यही हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। हम लिख सकते हैं time is three years. Next है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, थोड़ा सा अलग टाइप का है, थोड़ा सा लेंदी क्वेश्चन है, इसको ध्यान से समझिएगा। The difference between the compound interest and simple interest on a certain sum of money it's six whole two by three percent per annum for three years is forty six rupees. यहाँ पर आपका प्रिंसिपल ही गायब है, आपको बोला गया है कि आप प्रिंसिपल फाइंड आउट करके बताइए, अगर उस प्रिंसिपल के साथ Compound Interest और सिंपल इंटरेस्ट के बीच का डिफरेंस फोर्टी सिक्स रुपीज़ हो तो। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले Compound Interest कैलकुलेट करेंगे पी के साथ, एक अननोन नंबर के साथ, उसके बाद सिंपल इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे और दोनों के बीच में डिफरेंस निकालेंगे और डिफरेंस को फोर्टी सिक्स के इक्वल कर देंगे। उसके बाद हमें आसानी से पी का वैल्यू मिल जाएगा। प्रिंसिपल तो हमें निकालना है तो इसको लिख देते हैं डैश रुपीज़। रेट आपको गिवन है six whole two by three, तो six three eighteen plus two twenty by three percent per annum है ना, twenty by three percent per annum. Time आपका थ्री इयर्स है, time is given as three years. और आपको बता दिया है कि Compound Interest में से अगर आप सिंपल इंटरेस्ट को घटाइएगा तो आपको फोर्टी सिक्स रुपीज़ आंसर मिलेगा। तो चलिए जितनी भी शक्तियाँ हमें दी गई है इसका इस्तेमाल करते हैं और पता लगाते हैं कि पी का वैल्यू होगा क्या। पहले सी आई निकाल लेते हैं, फिर एस आई निकाल लेंगे। सी आई का डायरेक्ट फॉर्मूला हम आपको बताए थे, C I compound interest equal होता है पी इंटू ब्रैकेट के अंदर one plus R by hundred raise to the power time minus one और बड़ी ब्रैकेट बंद। आपको जो जो पता है बस यहाँ पर पुट कर देना है, पी नहीं पता है पी ही रह जाएगा। Bracket start one plus rate है twenty by three percent per annum, तो ट्वेंटी ऊपर रहेगा, थ्री नीचे हंड्रेड के साथ मल्टीप्लाई होकर थ्री हंड्रेड बना देगा। Raise to the power t, t है आपका थ्री ईयर्स माइनस वन और ब्रैकेट बंद। पहले इस अंदर वाले को सॉल्व कर लेते हैं, आपको पता ही होगा एकदम आसान कैलकुलेशन है। अंदर में क्या है one plus twenty by three hundred, तो ट्वेंटी का ये जीरो और यहाँ पे थ्री हंड्रेड का एक जीरो कट जाएगा, टू वन जा टू और टू से फिफ्टीन टाइम्स में, तो one plus one by fifteen हो जाएगा, which will be equal to sixteen by fifteen. मतलब ये जो इतना बड़ा टर्म है इसको हम लोग लिख सकते हैं सिक्सटीन बाई फिफ्टीन। वही करते हैं, पी बड़ी ब्रैकेट स्टार्ट, अंदर में sixteen by fifteen raise to the power three minus one और यहाँ पर ब्रैकेट बंद। आगे सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा p into sixteen का क्यूब करना पड़ेगा जो कि होता है फोर जीरो नाइन सिक्स और फिफ्टीन का क्यूब होता है three three seven five, three three seven five minus one और ब्रैकेट बंद। It is equal to P Bracket start four zero nine six minus three three seven five by three three seven five which is equal to P into seven twenty one by three three seven five. तो Compound Interest का वैल्यू तो हमने निकाल लिया, अब बस आपको सिंपल इंटरेस्ट का वैल्यू निकालना है। फिर Compound Interest में से सिंपल इंटरेस्ट को घटाकर 46 के इक्वल करेंगे, P आपको मिल जाएगा। Simple interest is equal to क्या होगा, P into R into T by hundred. P तो नहीं पता है तो P ही लिख देते हैं। रेट ट्वेंटी बाई थ्री परसेंट था तो ट्वेंटी ऊपर रहेगा, थ्री नीचे हंड्रेड से मल्टीप्लाई होगा। टाइम आपका था थ्री इयर्स, तो नीचे यहाँ पे आपको मिलेगा hundred into three, three three cancel हो जाएगा, ट्वेंटी से ये फाइव टाइम्स में हंड्रेड हो जाएगा, आपको मिलेगा पी बाई फाइव। क्वेश्चन में हमें गिवन था C I minus S I is equal to forty six होना चाहिए। सी आई हमने निकाला अभी जस्ट इतना बड़ा टर्म, और एस आई अभी हमने यहाँ पर निकाला पी बाई फाइव, तो उसमें से पी बाई फाइव को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, इक्वल टू फोर्टी सिक्स कर देते हैं। सी आई हमें मिला था seven twenty one P by three three seven five minus S I अभी हमें जस्ट मिला क्या, P by five is equal to forty six. इन दोनों का एलसीएम लेना पड़ेगा, थ्री थ्री सेवन फाइव और फाइव का एलसीएम थ्री थ्री सेवन फाइव ही आएगा। यहाँ पे लिख लेते हैं थ्री थ्री सेवन फाइव, ऊपर में सेवन ट्वेंटी वन ही आएगा, seven twenty one P minus five से थ्री थ्री सेवन फाइव में डिवाइड करना होगा, सिक्स सेवेंटी फाइव टाइम्स में लगेगा, और सिक्स सेवेंटी फाइव को ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे तो सिक्स सेवेंटी फाइव पी आपको मिलेगा इक्वल टू फोर्टी सिक्स। ऊपर में आपको सब्ट्रैक्शन करना पड़ेगा, seven twenty one P minus six seventy five P, तो आपको मिलेगा फोर्टी सिक्स पी ऊपर में, और नीचे three three seven five is equal to forty six, and P will be equal to forty six into three three seven five divided by forty six. ये दोनों कट जाएगा, पी आपको मिल जाएगा थ्री थ्री सेवन फाइव रुपीज़। कुछ नहीं था, सिंपल सा कॉन्सेप्ट था, थोड़ा सा कैलकुलेशन हार्ड था, टाइम टेकिंग था, लेकिन आप अगर अच्छे से बनाएंगे, शांत दिमाग से बनाएंगे तो आसानी से आपको आंसर मिल जाएगा। अब देखिए पिछले क्वेश्चन में अगर कोई डाउट रह गया तो इस क्वेश्चन में क्लियर हो जाएगा, क्योंकि पिछले क्वेश्चन की तरह ही ये वाला क्वेश्चन भी है। The difference between the compound interest and simple interest on a certain sum of money at fifteen percent per annum for three years is इतना। यहाँ पर आपको ये बदल दिया गया है, ठीक है, सी आई माइनस एस आई का जो वैल्यू है वो बदल दिया गया है। रेट भी आपको डिफरेंट है, टाइम तो वही थ्री इयर्स ही है। सिमिलर तरीके से कैलकुलेशन करेंगे, पी का वैल्यू हमें निकालना है, प्रिंसिपल आपको निकालना है, ये हमें नहीं पता। रेट गिवन है fifteen percent per annum टाइम आपको गिवन है थ्री इयर्स, आपको डिफरेंस दे दिया गया है Compound Interest और सिंपल इंटरेस्ट के बीच का, जो कि है two eighty three rupees and fifty पैसा। सी आई का डायरेक्ट फार्मूला हम जानते हैं, पी बड़ी bracket start one plus R by hundred raise to the power time minus one बड़ी ब्रैकेट बंद। इसमें हमें जो जो पता है सबको पुट कर देंगे। Compound interest will be equal to P, P तो नहीं पता है, into one plus R by hundred, R हमें कितना गिवन है fifteen percent per annum given है, by hundred raise to your time, time आपका थ्री इयर्स गिवन है, माइनस वन बड़ी ब्रैकेट बंद। अंदर वाले को यहाँ पर सॉल्व करके बता देते हैं। यहाँ पर है one plus fifteen by hundred, fifteen यहाँ पे कट जाएगा फाइव से थ्री टाइम्स में और ये कट जाएगा फाइव से ट्वेंटी टाइम्स, मतलब आपको one plus three by twenty करना पड़ेगा। One plus three by twenty will be equal to twenty three by twenty, मतलब इसके जगह पे हम लोग लिख सकते हैं ट्वेंटी थ्री बाई ट्वेंटी। चलिए वही करते हैं। यहाँ पर आपको मिल जाएगा P into twenty three by twenty raise to the power three minus one बड़ी ब्रैकेट बंद। ट्वेंटी थ्री का क्यूब आपको निकालना पड़ेगा। उसके बाद C I will be equal to P into twenty three का क्यूब होता है वन टू वन सिक्स सेवन और नीचे ट्वेंटी का क्यूब कितना हो जाएगा, ये तो आपको पता है टू टू जा फोर टू जा एट और इस पर तीन जीरो माइनस वन। बस अब हमें यहाँ पे सब्ट्रैक्ट कर देना है, अंदर एलसीएम लेंगे एट थाउजेंड आएगा, ऊपर हो जाएगा one two one six seven minus eight thousand bracket बंद। अब देखिए ऊपर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपको मिल जाएगा one two one six seven minus eight thousand करेंगे तो आपको मिलेगा four one six seven by eight thousand. अच्छा, इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं ना, four one six seven P by eight thousand. आगे हम ऐसे ही लिखेंगे डायरेक्टली, तो कंफ्यूज मत कीजिएगा कि इसको ऐसे कैसे लिख दिए। Compound Interest निकल गया, अब हमें सिंपल इंटरेस्ट निकालना है। Simple interest will be equal to P into rate आपका फिफ्टीन गिवन है, टी आपका थ्री गिवन है बाई हंड्रेड। फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव से ट्वेंटी टाइम्स में ख़त्म, आपको मिलेगा nine P by twenty. S I आपको इतना मिल गया। अब आपको क्या करना है, आपको करना है सी आई माइनस एस आई और इसका वैल्यू आपको दे दिया है two eight three point five zero rupees. तो वही करते हैं, हमें क्या करना है, सी आई माइनस एस आई करना है और इसका value two eighty three point five zero आना चाहिए। Compound Interest हमें मिला था four one six seven P by eight thousand और सिंपल इंटरेस्ट अभी हमें मिला nine P by twenty. It should be equal to two eighty three point five zero. LCM लेना है सिंपली, एट थाउजेंड ट्वेंटी का एलसीएम हो जाएगा एट थाउजेंड ही। यहाँ पर कोई चेंज नहीं होगा, four one six seven P minus इधर आपको मिलेगा three six zero zero P. इसको हम लोग फ्रैक्शन में लिख सकते हैं two eight three five zero by hundred या two eight three five zero zero कटा ही देते हैं बाई टेन। ऊपर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपको मिल जाएगा five sixty seven P by eight thousand will be equal to two eight three five by ten. अब तो आसान है निकालना, हंड्रेड नहीं टेन। अब P का वैल्यू निकालने के लिए आप क्या करेंगे, सिंपली इस एट थाउजेंड को उधर भेजेंगे, ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा एट थाउजेंड, और ये फाइव सिक्सटी सेवन पी नीचे आ जाएगा फाइव सिक्सटी सेवन। उसके बाद कैंसिल आउट करना है, P का वैल्यू मिल जाएगा two eight two eight three five by ten into eight thousand ऊपर आ जाएगा by five sixty seven. Five sixty seven से ये फाइव टाइम्स में कट जाएगा, टेन से ये एक जीरो खत्म हो जाएगा, एट हंड्रेड इंटू फाइव कीजिएगा तो आपको P का वैल्यू मिल जाएगा फोर थाउजेंड रुपीज़। यही तो हमसे पूछा गया था। P का वैल्यू प्रिंसिपल जो होगा इस कंडीशन में जैसा क्वेश्चन में बताया गया था उस हिसाब से P का वैल्यू फोर थाउजेंड ही आना चाहिए। सिंबल लिखना एकदम नहीं भूलिएगा, सिंबल नहीं लिखिएगा तो आपका एक दो मार्क्स कट सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में कंपाउंडिंग सेमी एनुअली हो रहा है, मतलब हाफ ईयरली कंपाउंडिंग वाला क्वेश्चन है, तो इसको अच्छे से बनाना है, गलती नहीं करना है। Find the amount and compound interest, दोनों आपको निकालना है, ठीक है। ऑन रुपीज़ इतना twelve thousand eight hundred for one year, time आपको वन ईयर दिया गया है, रेट आपको दिया गया है seven whole one by seven whole one by two percent per annum, compounded semi annually. तो पहले हमें जो जो दिया गया उसको लिख लेते हैं, उसके बाद सबको सेमी एनुअली के हिसाब से बदल देंगे। प्रिंसिपल हमें दिया गया है one two eight zero zero rupees, उसके बाद टाइम हमें दिया गया है वन ईयर, राइट, और रेट हमें क्या दिया हुआ है, रेट हमें दिया है seven whole one by two, मतलब सेवन टू या fourteen plus one, fifteen by two percent per annum. Semi annually compounding हो रहा है, मतलब हाफ ईयरली कंपाउंडिंग हो रहा है, तो टाइम को आपको हाफ ईयर्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा और रेट को आपको पर हाफ ईयर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो देखिए एक साल में कितने हाफ ईयर्स होते हैं, साल को हाफ ईयर में बना कन्वर्ट करने के लिए दो से मल्टीप्लाई करते हैं, हम आपको बताए थे। तो time can be written as two half years, ठीक है, एक साल में दो हाफ ईयर होता है। रेट क्या होगा, रेट यहाँ पे कैसे कन्वर्ट होगा, पर एनम को आपको पर हाफ ईयर में कन्वर्ट करना है। साल का पंद्रह बटे दो परसेंट है तो आधे साल का यानी कि हाफ ईयर का क्या हो जाएगा, पंद्रह बटे दो का आधा यानी कि पंद्रह बटे चार, fifteen by four percent per half year आपका रेट हो जाएगा। तो आपको टाइम की जगह इतना यूज़ करना है टू हाफ ईयर्स, और रेट के जगह fifteen by four per half year आपको यूज़ करना है। हमने पहले ही चेंजेस कर लिए तो फार्मूला में कोई भी चेंज नहीं करना है, वही फार्मूला हम लोग यूज़ करेंगे। क्या था हमारा फार्मूला? फार्मूला हमारा था amount is equal to P into one plus R by hundred raise to the power time. यहाँ पर हमने टू टी और यहाँ पर आर बाई टू इसीलिए नहीं किया क्योंकि हमने पहले ही कर लिया है, तो दोबारा नहीं करना है। यहाँ पर भी चेंज कर देंगे और यहाँ पर भी चेंज कर देंगे तब तो गड़बड़ हो जाएगा ना, एक ही जगह चेंज करना है। Amount is equal to principal आपका one two eight zero zero है, वन प्लस रेट हमने कन्वर्ट कर लिया था पर हाफ ईयर में क्या मिला था, फिफ्टीन बाई फोर मिला था, तो फिफ्टीन ऊपर रहेगा, फोर नीचे हंड्रेड से मल्टीप्लाई होके फोर हंड्रेड बन जाएगा। टाइम आपका टू हाफ ईयर्स है तो टू डाल देते हैं। अब तो आपको सॉल्व करना आता ही है, आप लोग खुद ही स्मार्ट हो चुके हैं। अंदर में हो जाएगा one plus one plus three by eighty raise to the power two, it is equal to one two eight zero zero eighty three by eighty raise to power two, which can be written as one two eight zero zero into eighty three by eighty into eighty three by eighty. ये दो जीरो और ये दो जीरो कट जाएगा, आठ से ये सोलह बार में कट जाएगा और फिर आठ से ये दो बार में कट जाएगा। अब आपको eighty three into eighty three into two कर देना है, आपको मिल जाएगा one three seven seven eight rupees. ये हो गया आपका अमाउंट। अमाउंट तो हमें मिल गया, अब आपको क्या चाहिए, आपको चाहिए Compound Interest भी। तो Compound Interest के लिए क्या करेंगे, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल कर देंगे। ये अमाउंट आपका मिल चुका है यहाँ पर, ये पहला आंसर आपका हो गया। Compound Interest के लिए अमाउंट माइनस प्रिंसिपल करेंगे, मतलब one three seven seven eight minus one two eight zero zero आपको करना पड़ेगा, तब आपको फाइनल आंसर मिलेगा नाइन हंड्रेड सेवेंटी एट रुपीज़। ये हो गया आपका Compound Interest. तो पहला आंसर आपका यहाँ पे था, ये वाला फर्स्ट आंसर आपका हो गया और ये वाला सेकेंड आंसर हो गया। सेवनटीन्थ क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। Mister Arora borrowed forty thousand nine hundred sixty rupees from a bank to start a play school. Mister Arora को प्ले स्कूल खोलना था, इसीलिए उन्होंने बैंक से इतना रुपया उधार लिया। If the bank charges twelve whole one by two percent per annum compounded half yearly, देखिए यहाँ पे हाफ ईयरली कंपाउंडिंग हो रहा है, आप इसको इग्नोर मत कीजिएगा, नहीं तो एग्जामिनर आपके आंसर को इग्नोर कर देगा। What amount will he have to pay after one whole one by two years, डेढ़ साल के बाद उनको कितना रुपया पे करना पड़ेगा ये आपको कैलकुलेट करके बताना है। मतलब आपसे केवल और केवल अमाउंट पूछा गया है। पहले जो जैसा गिवन है वैसा लिख लेते हैं। प्रिंसिपल हमें गिवन है four zero nine six zero rupees, rate given है ट्वेल्व होल वन बाई टू, मतलब ट्वेल्व टू जा twenty four plus one twenty five by two, rate है given twenty five by two percent per annum और टाइम गिवन है one whole one by two years, जिसको आप simply three by two years भी लिख सकते हैं, three by two years. Half yearly compounding हो रहा है, मतलब आपको यहाँ पर रेट और टाइम को चेंज करना पड़ेगा हाफ ईयर के हिसाब से। देखिए रेट आपका twenty five by two percent per annum है, साल का इतना रेट है, तो हाफ ईयर का आधे साल का कितना रेट होगा, इसको टू से डिवाइड करेंगे, twenty five by two divided by two करना पड़ेगा, which will be equal to twenty five by two multiply one by two, मतलब आपको मिलेगा twenty five by four percent. इसको टू से डिवाइड कीजिएगा तो आपको मिलेगा twenty five by four percent. तो रेट को आपको यहाँ पर यूज़ करना पड़ेगा twenty five by four percent per half year. अब टाइम को भी चेंज करना पड़ेगा। हम जानते हैं one year is equal to two half year होता है, एक साल में दो हाफ ईयर होता है। तो थ्री बाई टू ईयर्स को हाफ ईयर में कन्वर्ट करने के लिए टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, टू टू कट जाएगा, केवल थ्री बचेगा। मतलब three by two years can be written as three half years. Convert हो गया। अब हमें बस अमाउंट निकाल लेना है। Amount is equal to P यानी कि four zero nine six zero into one plus R by hundred, one plus R यहाँ पे twenty five by four use करना है, twenty five by four hundred हो जाएगा, raise to the power N, time यहाँ पर थ्री हाफ ईयर्स है। It will be equal to four zero nine six zero, अंदर में सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा seventeen by sixteen raise to the power three. It is equal to four zero nine six zero into seventeen का क्यूब हो जाएगा फोर नाइन वन थ्री और सिक्सटीन का क्यूब हो जाएगा फोर ज़ीरो नाइन सिक्स। अब देखिए फोर ज़ीरो नाइन सिक्स से ये four zero nine six zero ten times में कट जाएगा और four nine one three into ten आपको मिल जाएगा फोर नाइन वन थ्री ज़ीरो। इतना रुपीज़ हो जाएगा आपका अमाउंट। यही तो आपसे पूछा गया था ना, तो आप लिख सकते हैं amount is equal to amount is equal to forty nine thousand one hundred thirty rupees. डेढ़ साल के बाद मिस्टर अरोरा को इतना रुपया पे करना पड़ेगा बैंक को। Meera lent out twenty thousand rupees for nine months at twenty percent per annum compounded quarterly. यहाँ पर देखिए क्वार्टरली कंपाउंडिंग हो रहा है, तो हमें उसके हिसाब से टाइम और रेट को चेंज करना पड़ेगा। टू मिसेस शर्मा, मीरा ने मिसेस शर्मा को बीस हज़ार रुपये उधार दिए, ट्वेंटी परसेंट पर एनम के रेट से क्वार्टरली कंपाउंडिंग होगा। What amount will she get after the expiry of the period? Time खत्म होने के बाद उसको कितना रुपया वापस मिलेगा, मतलब अमाउंट ही आपको कैलकुलेट करके बताना है। प्रिंसिपल यहाँ पर गिवन है ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़, जो जो गिवन है जैसे जैसे गिवन है पहले वैसे लिख लेना है। टाइम आपको गिवन है नाइन मंथ्स, ठीक है, नाइन मंथ्स। यहाँ पर थोड़ा सा आप कंफ्यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, हम समझा देंगे। रेट आपको गिवन है, rate is given as twenty percent per annum. यहाँ पर क्वार्टरली कंपाउंडिंग हो रहा है, मतलब क्वार्टरली के हिसाब से हमें चेंज करना पड़ेगा। क्वार्टरली के हिसाब से कैसे चेंज होता है, रेट को आप फोर से डिवाइड कर देते हैं क्वार्टरली कंपाउंडिंग जब भी होता है तो, और टाइम को आप फोर से मल्टीप्लाई कर देते हैं। लेकिन एक और चीज़, टाइम जो है ना वो ईयर्स में होना चाहिए, तब आप फोर से मल्टीप्लाई कीजिएगा। मंथ में दिया है और फोर से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तब गलत हो जाएगा, इसीलिए आपको ध्यान रखना है इस बात का। रेट को फोर से डिवाइड कर देंगे, आपको मिल जाएगा five percent per quarter year. और नाइन मंथ्स को क्वार्टर ईयर में कन्वर्ट करने के लिए आप सिंपल सा लॉजिक लगा सकते हैं।
वन क्वार्टर ईयर होता है थ्री मंथ्स, तीन महीना मतलब एक क्वार्टर ईयर, तो नौ महीना मतलब कितना क्वार्टर ईयर हो जाएगा, थ्री क्वार्टर ईयर हो जाएगा, सिंपल। इसलिए नाइन मंथ को हम लोग लिख सकते हैं थ्री क्वार्टर ईयर्स लिख देते हैं। Nine months is equal to three quarter years. ऐसे नहीं समझ में आया तो नाइन मंथ्स को ईयर बना दीजिए, महीना को साल बनाने के लिए क्या करते हैं, नाइन बाई ट्वेल्व ईयर्स हो जाएगा, बारह से डिवाइड कर देते हैं। अब इसको आपको क्या बनाना है, क्वार्टर ईयर्स, तो फोर से मल्टीप्लाई कीजिएगा ना, फोर वन जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, मतलब थ्री क्वार्टर ईयर्स। ऐसे भी आपका थ्री क्वार्टर ईयर ही आएगा। अब चलिए अमाउंट कैलकुलेट करते हैं, सब कुछ हम लोग कर चुके हैं। प्रिंसिपल ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ है इंटू वन प्लस रेट आपका कितना है five, five by hundred, raise to the power time three quarter years है। इसको बस सॉल्व कर देना है, ट्वेंटी थाउजेंड इंटू अंदर में सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा twenty one by twenty raise to power three, it is equal to twenty thousand into twenty one by twenty into twenty one by twenty into twenty one by twenty. अब देखिए ट्वेंटी यहाँ पे तीन जीरो और ट्वेंटी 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 का तीन जीरो खत्म हो जाएगा, टू टू जा फोर, इस फोर से आपका फाइव टाइम्स में ट्वेंटी खत्म हो जाएगा। आपको यहाँ पर मिलेगा five into twenty one into twenty one into twenty one divided by two, which will be equal to two three one five two point five. इसीलिए इस क्वेश्चन के लिए फाइनल आंसर आपका इतना हो जाएगा। जो अमाउंट आपसे पूछा गया था, amount will be equal to twenty three thousand one hundred fifty two rupees and fifty paisa. Question में जो पूछा गया था उसके लिए अगर आप स्टेटमेंट भी लिख देते हैं तो और अच्छा नंबर आपको मिलेगा। हम केवल सॉल्व कर करके सब में बता रहे हैं, स्टेटमेंट भी आपको लिख देना है। आप यहाँ पे लिख सकते हैं क्या, आपको लिखना होगा मीरा विल गेट कितना, इतना rupees, twenty three thousand one hundred fifty two rupees after the expiry of the period. ऐसे आपको एक स्टेटमेंट लिख देना है। लास्ट क्वेश्चन को अब सॉल्व करते हैं। Find the amount and compound interest, दो चीज़ आपको निकालना है। On twenty four thousand rupees for six month if the interest is payable quarterly, quarterly compounding हो रहा है यहाँ पे। रेट आपका दिया गया है ट्वेंटी पैसे और रुपीज़ पर एनम। बच्चा सब कंफ्यूज कि ये क्या दे दिया भाई, देखो कुछ नहीं है, ट्वेंटी पैसे और रुपीज़ का मतलब क्या हुआ, ट्वेंटी पैसा पर रुपीज़ मतलब वन रुपीज़। अब देखिए ट्वेंटी पैसा ऊपर में है, वन रुपीज़ को आप क्या लिख सकते हैं, हंड्रेड पैसा लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते, लिख सकते हैं ना। पैसा पैसा ख़त्म, ट्वेंटी बाई हंड्रेड आपको मिल गया, which is equal to twenty percent. अब देखिए ये जो दिया गया था इसको आप क्या लिख सकते हैं, ट्वेंटी परसेंट लिख सकते हैं। Twenty percent per annum, rate आपको ट्वेंटी परसेंट पर एनम ही दिया गया है, बस आपको कंफ्यूज करने के लिए वैसे लिख दिया गया है। तो एग्जाम में ऐसे लिखा जा सकता है, ऐसे लिख कर दे तो आपको घबराना नहीं है, आपको दिमाग से काम लेना है। बाकी डेटा में हमें प्रिंसिपल गिवन है ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़, और हमें टाइम भी गिवन है सिक्स मंथ्स। सिक्स मंथ को आपको कन्वर्ट कर देना है क्वार्टर ईयर में। तीन महीना एक क्वार्टर ईयर, छः महीना दो क्वार्टर ईयर लिख देते हैं यहाँ पे। Six month is equal to two quarter years. अब बस हमें अमाउंट के लिए कैलकुलेशन कर देना है। P into one plus R by hundred raise to the power T. P आपका है two four zero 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 into one plus R by hundred. R कितना निकाले थे? ट्वेंटी परसेंट। अच्छा अच्छा, इसको भी तो कन्वर्ट करना पड़ेगा ना। ये ट्वेंटी परसेंट पर एनम है, साल का ट्वेंटी परसेंट है, तो क्वार्टर ईयर का यानी कि तीन महीना का रेट क्या होगा, इसको चार से भाग कर देंगे तो आपका क्वार्टर ईयर का रेट मिल जाएगा फाइव परसेंट पर क्वार्टर ईयर। आपको ये यूज़ करना है यहाँ पे। यहाँ पे आप लिखेंगे वन प्लस आर यानी कि five by hundred raise to the power time कितना है, टाइम कितना है टू क्वार्टर ईयर्स, तो टू। आगे सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा ट्वेंटी फोर थाउजेंड इंटू अंदर में मिलेगा ट्वेंटी वन बाई ट्वेंटी, तो दो एक्सपोनेंट है तो आप लिखिएगा twenty one by twenty, twenty one by twenty, twenty one by twenty into twenty one by twenty. ये दो जीरो, ये दो जीरो ख़त्म, टू से यहाँ पे वन ट्वेंटी हो जाएगा, फिर टू से सिक्सटी हो जाएगा। तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे आपको मिलेगा two six four six zero rupees. ये हो गया आपका अमाउंट, पहला आंसर आपको मिल गया। अब आपको क्या निकालना है, Compound Interest निकालना है। इसके लिए क्या करते हैं, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल कर देते हैं। अमाउंट पता है two six four six zero minus principal आपको पता है two four zero zero zero. Subtract करेंगे हमें मिलेगा टू फोर सिक्स ज़ीरो रुपीज़। ये हो गया आपका Compound Interest. तो इस तरह से दो चीज़ हमसे पूछा गया था इस क्वेश्चन में, दोनों हमने फाइंड आउट कर लिया। तो फाइनली हमने दो पार्ट्स में वर्कशीट थ्री के सभी क्वेश्चंस को सॉल्व कर लिया। अगर आपने पिछले पार्ट को नहीं देखा है तो उसको जरूर देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट में आपको वो वाला वीडियो मिल जाएगा। जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वाले चैनल को भी सर्च करके देख लीजिएगा। लेफ्ट साइड में क्लिक करके आप मैथ्स का प्लेलिस्ट ओपन कर सकते हैं, जहां पर आपको हर वर्कशीट का वीडियो मिल जाएगा, और राइट साइड में क्लिक करके आप मैथ्स का अगला वीडियो देख सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।